नहीं, मैंने पत्र में जो लिखा है वो आपके पास है। पत्र मैंने मीडिया को जारी नहीं किया है। मुझे अगर मीडिया को जारी करना होता तो मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जारी करता। ये मेरे और मेरे सर्वोच्च नेतृत्व की बीच की बात है। मुझे लगता है हवा में चुनाव लड़ना ये उपयुक्त नहीं है, इसलिए मैंने सूचना दे दी है। उनको पहुंचाने का मैंने काम किया। निर्णय करना संगठन का काम है, संगठन जो भी निर्णय करेगा वो सबको सिरोधार है।
भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ कार्यकर्ता और बजरंग दल के राष्ट्रीय पूर्व संयोजक हमारे साथ मौजूद हैं। उन्होंने एक प्रधानमंत्री जी को एक खत लिखा है, ये उनसे बात करते हैं क्या खत लिखा है और क्या उन्होंने मांग की है। आ, क्या नाम है आपका?
Prakash sharma.
प्रकाश जी, आपने एक प्रधानमंत्री जी को खत लिखा है, क्या मांग की है?
देखिए, मुझे लगता है Kanpur में टिकट घोषणा के बाद जिस प्रकार की परिस्थिति उत्पन्न हो रही थी, अनेकों प्रकार के कार्यकर्ता जो मुझसे व्यक्तिगत चर्चा कर रहे थे, बहुत सीनियर कार्यकर्ता थे, उनकी भावनाओं को पत्र के माध्यम से सीधे सर्वोच्च नेतृत्व तक पहुंचाने का मैंने काम किया, ताकि समय रहते हुए उनकी जानकारी में वो विषय आ जाए और उसके आधार पर पार्टी अगर कोई निर्णय लेने की बात करती है तो हो सकता है कि परिणाम अच्छे हों।
प्रत्याशी को लेकर कुछ लिखा है, क्या मांग की है आपने?
नहीं, मैंने पत्र में जो लिखा है वो आपके पास है। पत्र मैंने मीडिया को जारी नहीं किया है। मुझे अगर मीडिया को जारी करना होता तो मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जारी करता। ये मेरे और मेरे सर्वोच्च नेतृत्व की बीच की बात है। लेकिन जो जो बातें कार्यकर्ताओं के माध्यम से मेरे पास आ रही थी, जो परिस्थितियां यहाँ उत्पन्न हो रही थी, मुझे लगता है हवा में चुनाव लड़ना ये उपयुक्त नहीं है, इसलिए मैंने सूचना दे दी है। आखिर हम तीन बार लोकसभा का चुनाव यहाँ इन्हीं ऐसे ही कुछ कारणों से हार चुके हैं। निश्चित रूप से राष्ट्रीय स्तर पर और प्रदेश को बहुत सी बातें मालूम भी होंगी, लेकिन बहुत सी बातें नहीं भी मालूम है। उनको पहुंचाने का मैंने काम किया। निर्णय करना संगठन का काम है, संगठन जो भी निर्णय करेगा वो सबको सिरोधार है।
प्रकाश जी, आप बहुत वरिष्ठ हैं और बहुत ही ज़मीनी स्तर पर आपने सारी चीज़ों को देखा है, तो ऐसे में आपने ये भी इधर भी सुना होगा कि शहर में भी ये चर्चा है कि प्रत्याशी को लेकर ये कहा जा रहा है कि वो बाहरी हैं और उनको कोई कार्यकर्ता नहीं जानता, इस तरह की चर्चा हुई। ऐसी चर्चा आप तक आई थी कुछ?
नहीं, ये तो ये तो सब समाचार पत्रों में छप रहा है, रोज कोई ना कोई छाप रहा है, लेकिन व्यक्तिगत किसी व्यक्ति या प्रत्याशी से मेरा कोई राग द्वेष नहीं है, मेरी उनसे कोई व्यक्तिगत वो भी नहीं है। लेकिन जो परिस्थिति उत्पन्न हो रही है जिसके कारण कार्यकर्ताओं के मन में रोष है, तो वो बात पहुंचाना मेरी जिम्मेदारी काम है। शायद अगर सामान्य परिस्थिति होती तो हम अपनी बैठकों में ये बात रखते, आज उसका अवसर नहीं है। प्रधानमंत्री जी को पत्र लिखना है मेरा अधिकार है और प्रधानमंत्री जी हमारे इस मामले में सक्रिय रहते हैं। वो विभिन्न ऐप्स के माध्यम से, बाकी माध्यम से कार्यकर्ताओं से संवाद भी करते रहते हैं। हो सकता है मेरा संवाद उन तक पहुंचे।
क्या लगता है कि विचार होने के बाद कुछ बदलाव हो सकता है?
अब क्या लगता है इसमें मैं नहीं जाता, मैंने अपना कर्म पूरा कर दिया है कार्यकर्ता के नाते, बाकी पार्टी का निर्णय।
तो जिस तरह से आपने देखा कि प्रकाश जी ने साफ तौर से कहा है कि उन्होंने एक पत्र लिखा है, लेकिन विचार होने के बाद पार्टी का जो भी निर्णय होगा उसे स्वीकार किया जाएगा। Kanpur से संदीप सविता, श्रेष्ठ यूपी।
उत्तर प्रदेश की हर खबर से अपडेट रहने के लिए श्रेष्ठ यूपी को करें सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें श्रेष्ठ यूपी।